सा समझना है हम लोगों को, यानी कि यहाँ पर क्लासिफिकेशन क्या दिया गया एम्फीबिया का वो देखना है। तो लिखना शुरू करें इसमें। class amphibia में, class amphibia में, class amphibia में लगभग 2500 स्पीसीज, लगभग 2500 स्पीसीज यानी कि 2500 प्रजातियां, लगभग 2500 स्पीसीज को रखा गया है। 2500 स्पीसीज को रखा गया है, 2500 स्पीसीज को रखा गया है। इसके अलावा, इसके अलावा इसमें, इसके अलावा इसमें फॉसिल्स स्पीसीज को भी, फॉसिल्स that means जीवाश्म स्पीसीज को भी, इसके अलावा फॉसिल्स स्पीसीज को भी रखा गया है। तो यहां पर जो 2500 स्पीसीज रखी गई ये कैसी है? एक्चुअल में लिविंग स्पीसीज को यहां पर रखा गया है, जीवित, जो इस समय प्रेजेंट टाइम में आपको मिलेंगे इस क्लास के अंदर, ठीक है, स्पीसीज को रखा गया है। लाइन से लिखो, class amphibia, class amphibia के मॉडर्न क्लासिफिकेशन, class amphibia के मॉडर्न क्लासिफिकेशन, class amphibia के मॉडर्न क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग, मॉडर्न क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग, यानी कि जो इसका मॉडर्न क्लासिफिकेशन दिया गया उसके अकॉर्डिंग इस क्लास में लिविंग स्पीसीज के लिए, इस क्लास में लिविंग स्पीसीज के लिए, लिविंग स्पीसीज के लिए तीन ऑर्डर, लिविंग स्पीसीज के लिए तीन ऑर्डर यानी थ्री ऑर्डर्स यहां पर इंक्लूड किए गए, तीन ऑर्डर को रखा गया है। लिविंग स्पीसीज की तीन ऑर्डर को रखा गया है।
तथा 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 फॉसिल तथा फॉसिल स्पीसीज तथा फॉसिल दैट मीन्स जीवाश्म तथा फॉसिल स्पीसीज फॉसिल स्पीसीज के लिए भी, फॉसिल स्पीसीज के लिए भी तीन ऑर्डर को, तीन ऑर्डर को इंक्लूड किया गया है, दैट मीन्स रखा गया है, तीन ऑर्डर को रखा गया है, तीन ऑर्डर को रखा गया है। इन ऑर्डर को, यानी कि यहां पर जो ऑर्डर ये दिए गए हैं, तीन लिविंग स्पीसीज के ऑर्डर दिए गए हैं और तीन किसके दिए गए हैं, फॉसिल स्पीसीज के जो ऑर्डर दिए गए हैं, इन ऑर्डर्स को, तो क्या लिखा, इन ऑर्डर को टू सब CLASSES, टू सब CLASSES, यानी कि दो सब CLASSES ऐसी हैं जिसमें इनको रखा जाएगा। इन ऑर्डर्स को टू सब CLASSES में, इन ऑर्डर को टू सब CLASSES में क्लासिफाइड किया गया है, टू ऑर्डर में क्लासिफाइड किया गया है। तो first of all that means sub class first यहां पर जो दी गई है वो कौन सी है, तो आप लिख लें Stegocephalia, Stegocephalia, that means S T E G O Stegocephalia, C E P H A L I A, Stegocephalia. इस सब क्लास के अंतर्गत जितनी भी स्पीसीज को बेटा यहां पर इंक्लूड किया गया है, ये सारी की सारी स्पीसीज कैसी हो चुकी हैं, विलुप्त हो चुकी हैं, दैट मीन्स एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं, यानी कि यहां पर इनके हमको क्या पढ़ना है, फॉसिल्स पढ़ने हैं। दैट मीन्स यहां पर जो स्पीसीज रखी गई हैं वो क्या हो चुकी हैं, एक्सटिंक्ट हो गई हैं, विलुप्त हो गई हैं, ठीक है, एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं। सेकेंड सब क्लास यहां पर कौन सी है, सब क्लास सेकेंड। तो सब क्लास सेकेंड जो यहां पर रखी गई है वो है Lissamphibia, Liss L I double S Lissamphibia, A M P H I B I A, Lissamphibia. Lissamphibia जो सब क्लास है, ठीक है, इसके अंदर सभी के सभी लिविंग स्पीसीज को, सभी की सभी लिविंग स्पीसीज को क्या किया गया बेटा, रखा गया है। तो एक बात आप याद रखिएगा, एक बात याद रखिएगा कि जो सब क्लास फर्स्ट स्टेगोसेफेलिया जो दिया गया है इसमें सभी की सभी एक्सटिंक्ट स्पीसीज को रखा गया है। इसमें कितने ऑर्डर हैं? तीन ऑर्डर हैं, ठीक है। और अगर हम लोग सब क्लास सेकंड लिस एम्फीबिया की बात करें तो लिस एम्फीबिया में सारी की सारी जीवित स्पीसीज को रखा गया है। सब क्लास लिस एम्फीबिया में लिविंग स्पीसीज को रखा गया है, राइट। इस लिविंग स्पीसीज में कितने ऑर्डर हैं? तीन ऑर्डर हैं। तो एक्चुअल में जो लिस एम्फीबिया है ये हमारा इंपॉर्टेंट है और इसके ही जो ऑर्डर यहां पर तीन दिए गए इसके कुछ स्पेशल कैरेक्टर हैं जो आपको पढ़ने रहते हैं, याद रखने रहते हैं। बाकी जो आपका सब क्लास फर्स्ट स्टेगोसेफेलिया है ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी हम लोग यहां पर सब क्लास फर्स्ट हेडिंग डाल दीजिए स्टेगोसेफेलिया, इसके बारे में थोड़ा सा लिख लो। तो हेडिंग डाल दीजिए sub class first Stegocephalia, sub class first Stegocephalia, Stegocephalia ये क्या है? सब क्लास फर्स्ट है हमारी, ठीक है। सो इसमें कुछ पॉइंट्स लिख लें और यहां पर जितनी भी स्पीसीज हैं वो कैसी हो चुकी हैं बेटा, एक्सटिंक्ट हो चुकी हो चुकी हैं। एक्सटिंक्ट स्पीसीज को यहां पर इंक्लूड किया गया है। तो पहला पॉइंट लिखें इसमें, फर्स्ट पॉइंट लिखें इसमें, इस सब क्लास में, इस सब क्लास में fossil amphibia, F O double S I L S, fossils amphibians, fossil amphibians को, फॉसिल एम्फीबियंस को रखा गया है, फॉसिल एम्फीबियंस को रखा गया है जो, जो पेलियोजोइक एरा, पेलियोजोइक एरा, एरा मतलब युग, जो इनका युग चला था, काल चला था, पेलियोजोइक एरा में पाए जाते थे, पेलियोजोइक एरा में पाए जाते थे। सेकेंड पॉइंट लिख लें बेटा, इन एम्फीबियंस में, इन एम्फीबियंस में स्किन यानी कि जो इसकी स्किन होती है, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इन एम्फीबियंस में स्किन रफ, रफ मतलब खुरदुरी, रफ कॉमा हार्ड कठोर व, व स्किन पर स्केल्स व स्किन व स्किन स्केल्स द्वारा शल्क, स्केल्स मतलब शल्क जो इसके ऊपर हम ये कह सकते हैं कवरिंग पाई जाएगी, ठीक है। स्किन रफ हार्ड व स्किन स्केल्स द्वारा ढकी रहती है, कवर्ड रहती है, ढकी रहती है या रहती थी, जो भी आप लिखना चाहें। अगला पॉइंट लिखें, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये वाला। अगला पॉइंट लिखें, इन एम्फीबियंस में, इन एम्फीबियंस में लिम्स, दैट मींस जो यहां पर पाद पाए जा रहे हैं, लिम्स दैट मींस पाद। इन एम्फीबियंस में लिम्स पाद पेंटाडेक्टाइल फॉर्म में पाए जाते हैं, पेंटाडेक्टाइल, पेंटाडेक्टाइल रूप में पाए जाते हैं, मतलब इनमें पांच फिंगर पाई जाएंगी, ठीक है, पेंटाडेक्टाइल फॉर्म में पाए जाते हैं। नई लाइन से एक लाइन छोड़ करके लिखें बिना किसी पॉइंट के, एक लाइन छोड़ करके लिखें बिना किसी पॉइंट के। सब क्लास, सब क्लास स्टेगोसेफेलिया को, सब क्लास स्टेगोसेफेलिया को तीन ऑर्डर में, स्टेगोसेफेलिया को तीन ऑर्डर में क्लासिफाइड किया गया है, तीन ऑर्डर में क्लासिफाइड किया गया है।
जिसमें ichthyo I C H T H Y O Ichthyostega S T G S T E G A Ichthyostega I C H T H Y O S T E G A Ichthyostega व डिप्लो Diplocaulus Diplocaulus D I P L O Diplocaulus C A U L U S Diplocaulus Diplocaulus आदि, इक्थियोस्टेगा व डिप्लोकेलस आदि जेनरा यानी means genus, genera that means genus को, जीनस को रखा गया है, जीनस को रखा गया है। तो हेडिंग डाल दीजिए सब class Lissamphibia, सब class Lissamphibia. ये सेकेंड सब क्लास है हमारी, ये सेकेंड सब क्लास है हमारी। इसमें लिखें L I double S A M P H I B I A Lissamphibia. इसमें लिविंग स्पीसीज को क्या किया गया है, रखा गया है। इसमें किसको रखा गया है, लिविंग स्पीसीज को इंक्लूड किया गया है। सो इसमें पहला पॉइंट लिखें, इसमें पहला पॉइंट लिखें, और ये सब क्लास लिस एम्फीबिया हमारी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो एम्फीबिया की एक सब क्लास लिस एम्फीबिया पूछी जाती है, आपको लिखना पड़ता है उसके बारे में। तो लिखें इसमें पहला पॉइंट, इस सब क्लास में, इस सब क्लास में लिविंग व मॉडर्न एम्फीबियंस, इस सब क्लास में लिविंग व मॉडर्न एम्फीबियंस, लिविंग व मॉडर्न एम्फीबियंस को रखा गया है, मॉडर्न एम्फीबियंस को रखा गया है। अगला पॉइंट लिखें, इन एम्फीबियंस में, इन एम्फीबियंस में स्किन यानी कि जो इसकी त्वचा होती है उसकी बात कर रहे हैं। इन एम्फीबियंस में स्किन दैट मीन्स त्वचा सॉफ्ट व मॉइस्ट, सॉफ्ट व मॉइस्ट दैट मीन्स हम ये कह सकते हैं कि लसलसी, सॉफ्ट व मॉइस्ट होती है, सॉफ्ट व मॉइस्ट होती है, जिस पर स्केल्स दैट मीन्स सल्क, हिंदी में कहते हैं इसको प्रगति, स्केल्स नहीं पाए जाते हैं, एब्सेंट होते हैं। स्केल्स क्या होते हैं? एब्सेंट होते हैं। थर्ड पॉइंट लिखे हैं, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। इन एम्फीबियंस में, इन एम्फीबियंस में लिम्स के, लिम्स मतलब पाद, लिम्स के टू पेयर, दो जोड़े, लिम्स के टू पेयर, दो जोड़े पाए जाते हैं। लिम्स के टू पेयर दैट मीन्स दो जोड़े पाए जाते हैं। अगला पॉइंट लिखे हैं, इन एम्फीबियंस में, यानी कि इस क्लास, इस सब क्लास के अंतर्गत जो एम्फीबियंस रखी है उनकी बात हो रही है। इन एम्फीबियंस में टीथ मतलब दांत, इन एम्फीबियंस में टीथ दैट मीन्स दांत स्मॉल व सिंपल टाइप के होते हैं, स्मॉल व सिंपल टाइप के होते हैं, स्मॉल व सिंपल टाइप के होते हैं। नई लाइन से बेटा एक लाइन छोड़ करके लिखें, नई लाइन से एक लाइन छोड़ करके लिखिए। सब class Lissamphibia, सब class लिस एम्फीबिया में, या लिस एम्फीबिया को कर दीजिए, लिस एम्फीबिया को तीन ऑर्डर में लिस एम्फीबिया को तीन ऑर्डर में क्लासिफाइड किया गया है। लिस एम्फीबिया को तीन ऑर्डर में क्लासिफाइड किया गया है। तो नंबर फर्स्ट जो ऑर्डर यहां पर है वो है Gymnophiona, G Y M N O Gymnophiona, P H I O N A, Gymnophiona. इसको हम लोग एपोडा भी कहते हैं, जिम्नोफियोना, या हम लोग क्या नाम दिए हैं, एपोडा, जिम्नोफियोना या एपोडा। सेकंड जो ऑर्डर है, ऑर्डर सेकंड जो यहां पर रखा गया है वो कौन सा है, यूरोडेला। हम्म, यूरोडेला, या इसी को हम लोग बोल सकते हैं Caudata, C A U D A T A, Urodela या कॉडेटा। ये ऑर्डर इंपॉर्टेंट है, इन्हीं तीनों ऑर्डर के बारे में आपको अच्छे से समझना है। एंड थर्ड ऑर्डर जो यहां पर दिया गया है, ऑर्डर थर्ड, वो हमारा है सेलिएंटिया या एन्यूरा। सेलिएंटिया, सेलिएंटिया या हम लोग इसको बोलते हैं एन्यूरा, एन्यूरा, ठीक है। तो ये जो तीन ऑर्डर है बेटा, इनके जनरल फीचर्स आपको पता होने चाहिए, जनरल फीचर्स आपके दिमाग में इनके बैठे होने चाहिए। और जो तीनों ऑर्डर है बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, यहां से आपका ऑब्जेक्टिव भी क्रिएट होता है। सो, पहला ऑर्डर जो हमारा है उसको डाल दीजिए, ऑर्डर फर्स्ट जिम्नोफियोना या एपोडा। ऑर्डर फर्स्ट जिम्नोफियोना या एपोडा। तो पहली हेडिंग हमारी है यहां पर ऑर्डर फर्स्ट जिम्नोफियोना या एपोडा। इसमें पहला पॉइंट लिखो, इन मेंबर में यानी इन सदस्यों में, इन मेंबर्स में, that mean सदस्यों में लिम्स, दैट मीन्स पाद, लिम्स एब्सेंट होते हैं। लिम्स यहां पर नहीं पाए जाते हैं, इस बात को याद रखना, ये लिम्बलेस होते हैं। इन सदस्यों में लिम्स एब्सेंट होते हैं, जिस कारण इन्हें, जिस कारण इन्हें प्रिमिटिव लिम्बलेस एम्फीबियंस भी कहते हैं, जिस कारण इन्हें प्रिमिटिव लिम्बलेस एम्फीबियंस, प्रिमिटिव मतलब आद्य प्रकार के, लिम्बलेस यानी कि यहां पर लिम्स नहीं पाए जाते हैं, और एम्फीबियंस हैं, उभयचर हैं, ठीक है। ये कैसे हैं? प्रिमिटिव लिम्बलेस एम्फीबियंस कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट लिखें, इनकी बॉडी यानी इनके शरीर की अगर हम लोग बात करें तो इनका शरीर कैसा होगा? इनकी बॉडी लॉन्ग, इनकी बॉडी लॉन्ग मतलब लंबी, एंड वॉर्म लाइक, कृमि के आकार की, W O R M worm like, कृमि के आकार की होती है, या कृमि के समान होती है। इनकी बॉडी लंबी that means long and worm like, कृमि के समान होती है। थर्ड पॉइंट लिख लीजिए, यह बरोइंग एनिमल्स होते हैं। बरोइंग कहने का मतलब होता है बिल, ये बिल में रहने वाले जंतु होते हैं या बरोइंग एनिमल होते हैं, यह बरोइंग एनिमल होते हैं। अगला पॉइंट लिखो, इनकी स्किन पर, इनकी स्किन पर गड्ढे पाए जाते हैं, इनकी स्किन पर गड्ढे पाए जाते हैं, notch like structures are there, इनके स्किन पर गड्ढे पाए जाते हैं जिनके अंदर, जिनके अंदर स्केल्स प्रेजेंट होते हैं। ओहो, मींस हम ये कह सकते हैं कि इनमें स्केल्स पाए जा रहे हैं। That means ये ऐसा ऑर्डर है, एक ऐसा ऑर्डर है जिसमें ऐसे एम्फीबिया रखे गए हैं जिनके स्किन पर क्या पाए जा रहे हैं बेटा, स्केल्स पाए जा रहे हैं। इस बात को याद रखिएगा। तो इस ऑर्डर के अंतर्गत जितने भी एम्फीबियंस को रखा गया है उनकी बॉडी की सरफेस पर हम कह सकते हैं क्या पाए जाते हैं, स्किन पर स्केल्स पाए जाते हैं, सल्क पाए जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट लिखें, इन सदस्यों में parental care, P A R E N T A L, parental care, that means पैतृक संरक्षण इसको हिंदी में कहते हैं, पेरेंटल केयर पाई जाती है, पेरेंटल केयर पाई जाती है।
अगला पॉइंट लिख लो, इन सदस्यों में, इन सदस्यों में गर्डल, मेखला, अंश गर्डल, पेक्टोरल गर्डल, मेखला, गर्डल, मेखलाएं। अभी आप ये कहेंगे ये क्या है, पेक्टोरल गर्डल कहने का मतलब बैक साइड, या अगर आप पीछे की तरफ ये वाला, ये, ये चीज जो मूवमेंट आपका हो रहा है बॉडी के, इसको हम लोग बोलते हैं पेक्टोरल गर्डल, ठीक है। और पेल्विक गर्डल कहने का मतलब ये हिप वाला रीजन, जो हिप वाले रीजन पे गर्डल पाई जाती है, इसको हम लोग बोलते हैं पेल्विक गर्डल। तो ये जो सदस्य हैं इनमें गर्डल, अगर हम मेखलाओं की बात करें तो मेखलाएं नहीं पाई जाती। क्यों नहीं पाई जाती? क्योंकि भाई साहब गर्डल तभी पाया जाता जब इनमें क्या पाए जाते, लिम्स पाए जाते। That means इनमें पहले पॉइंट में मैंने बता दिया कि लिम्स क्या होते बेटा, एब्सेंट होते हैं, इनमें लिम्स नहीं पाए जाते हैं, राइट। जब लिम्स नहीं पाए जा रहे हैं तो गर्डल भी, that means मेखलाएं भी नहीं पाई जाती हैं। तो क्या लिखा, इन सदस्यों में मेखलाएं नहीं पाई जाती हैं, इन सदस्यों में मेखलाएं नहीं पाई जाती हैं, एब्सेंट होती हैं। नेक्स्ट पॉइंट लिखें, नेक्स्ट पॉइंट लिखें, इनके मेल मेंबर में, ये इंपॉर्टेंट है, इनके मेल मेंबर में यानी कि जो मेल सदस्य हैं, मेल मेंबर में कपुलेटरी ऑर्गन, कपुलेटरी ऑर्गन, मैथुन अंग हम इसको कह सकते हैं, कपुलेटरी ऑर्गन पाया जाता है, कपुलेटरी ऑर्गन पाया जाता है तथा इनमें इंटरनल फर्टिलाइजेशन, तथा इनमें इंटरनल फर्टिलाइजेशन, तथा इनमें इंटरनल फर्टिलाइजेशन अंतः निषेचन होता है, तथा इनमें इंटरनल फर्टिलाइजेशन that means अंतः निषेचन होता है। इनमें क्या होता है, अंतः निषेचन पाया जाता है। अगला पॉइंट लिखिए, इनमें फीमेल मेंबर, इनमें फीमेल मेंबर, इनमें फीमेल मेंबर अपने अंडों के चारों ओर, यानी कि इसके जो एग है उसके चारों ओर, इसमें फीमेल मेंबर अपने अंडों के चारों ओर कुंडली बनाकर, अपने अंडों के चारों ओर कुंडली बनाकर पेरेंटल केयर को प्रदर्शित करती है।
पेरेंटल केयर को प्रदर्शित करती है। फॉर एग्जाम्पल में लिख लीजिए, फॉर एग्जाम्पल आपका यहां पर है इक्थियोफिस। जो इक्थियोफिस है इसके अंदर क्या पाया जाता है, इसकी जो फीमेल है, इक्थियोफिस की जो फीमेल है ये क्या करती है, अंडों के चारों तरफ, अंडों के चारों तरफ कुंडली बना करके पेरेंटल केयर को शो करती है। तो फॉर एग्जाम्पल यहां पर क्या है, इक्थियोफिस, ठीक है। इसे हम लोग ब्लाइंड वॉर्म भी कहते हैं, ब्लाइंड वॉर्म, अंधा कृमि। एंड सेकंड आप यहां पर डाल दीजिए यूरियो, यूरियो टाइफ्लस, यूरियो टाइफ्लस, P H U L U S T Y P H typhlus, P H L U S, Urotyphlus. जो यूरियोटाइफ्लस है इसमें एक खास बात लिख लीजिए यहां पर, इसके आगे ब्रैकेट में लिख लेना, इसमें उल्टा है। उल्टा क्या है कि जो फीमेल है ये क्या करती है, एग के चारों ओर कुंडली बना करके क्या कर रही है, पेरेंटल केयर को शो कर रही है। लेकिन यूरियोटाइफ्लस एक ऐसे ऑर्गेनिज्म है या ऐसे एम्फीबियंस हैं जिनके मेल क्या करते हैं, फीमेल की तरह काम कर रहे हैं। That means इनमें क्या करेंगे, मेल एग के चारों ओर कुंडली बना करके रहते हैं। तो ऐसे लिख लीजिएगा, यूरियोटाइफ्लस में क्या होगा, मेल, ब्रैकेट में लिख देना, मेल एग को पेरेंटल केयर प्रदान करता है, मेल एग को पेरेंटल केयर प्रदान करता है। तो इस तरीके से बेटा हमारा यह हो गया ऑर्डर फर्स्ट जिम्नोफियोना, या जिसको हम लोग बोलते हैं एपोडा। अब सेकंड हमारा ऑर्डर है, हेडिंग डाल दीजिए यूरोडेला। सेकंड ऑर्डर हमारा कौन सा है, यूरोडेला, या इसको हम लोग बोलते हैं कॉडेटा, यूरोडेला या कॉडेटा। तो इसमें जनरल पॉइंट्स लिख लीजिए। कॉडेटा इसको कहा क्यों जाता है पहले ये समझिए। देखिए कॉडेटा जो टर्म दिया गया है, कॉडेटा का यहाँ पर जो है वो कॉडा से मीनिंग किया गया है, कॉडा, और कॉडा का मीन्स होता है टेल, टेल मतलब पुच्छ, पूंछ, है ना। That means ऐसे ऑर्गेनिज्म या ऐसे एम्फीबियंस जिनके अंदर टेल पाई जाती है उसको हम लोग ऑर्डर कॉडेटा में रखते हैं। ठीक है, कहाँ रखते हैं, ऑर्डर कॉडेटा में रखते हैं। तो लिखें इसमें पहला पॉइंट, इन एम्फीबियंस में इन एम्फीबियंस में टेल दैट मीन्स पूंछ पाई जाती है, प्रेजेंट होती है। इन एम्फीबियंस में टेल पाई जाती है। इन एम्फीबियंस में टेल दैट मीन्स पूंछ पाई जाती है। <clears throat> नेक्स्ट पॉइंट लिखें, इनकी बॉडी, इनकी बॉडी, इनकी बॉडी तीन पार्ट, थ्री पार्ट, इनकी बॉडी तीन पार्ट में, इनकी बॉडी तीन पार्ट में डिवाइड रहती है, विभाजित रहती है। कितने पार्ट में? तीन पार्ट में। इनकी बॉडी तीन पार्ट में डिवाइड रहती है, जिन्हें हेड यानी sir, comma trunk and tail. Sir इसमें नेक नहीं पाई जाती? हाँ भैया, इसमें नेक एब्सेंट होती है। तो इनकी बॉडी तीन पार्ट, हेड ट्रंक टेल, जिन्हें हेड ट्रंक एंड टेल कहते हैं। इनकी बॉडी तीन पार्ट में डिवाइड रहती है, जिन्हें हेड ट्रंक एंड टेल कहते हैं, सिर धड़ और पुच्छ कहते हैं। थर्ड पॉइंट लिखें, इन मेंबर्स में, इन सदस्यों में, इन मेंबर्स में टू पेयर, दो जोड़ी, two pair equal, two pair equal limbs, ओहो, टू पेयर इक्वल लिम्स पाए जाते हैं। Two pair equal limbs, limbs present होते हैं, पाए जाते हैं। इक्वल लिम्स कहने का मतलब क्या होता है बेटा? इक्वल लिम्स कहने का मतलब होता है कि जो उसके फोर लिम्ब होते हैं उसके हाइंड लिम्ब, दैट मीन्स इसका जो अग्रपाद और पश्चपाद, फोर लिम्ब और हाइंड लिम्ब है, ये एक बराबर के होंगे। ऐसा नहीं होगा कि, अ, अ, आप एम्फीबियंस में लाइक फ्रॉग के देखें तो फ्रॉग में क्या होता है कि जो उसका हाइंड लिम्ब होता है वो थोड़ा सा बड़ा होता है in comparison to fore limb, है ना, अग्रपाद से बड़े होते हैं। तो ऐसा नहीं होता। यहाँ इस ऑर्डर के अंदर अंतर्गत जितने भी ऑर्गेनिज्म रखे गए हैं इनके अंदर जो लिम्स पाए जाएंगे वो कैसे होंगे? इक्वल होंगे। ये इस क्लास, सॉरी, इस ऑर्डर की एक विशेषता है। फोर्थ पॉइंट लिखें, इन सदस्यों में, इन सदस्यों में नियोटेनी, इस पे एक शॉर्ट नोट आता है, अलग से मैं लिखा दूंगा। इन सदस्यों में neoteny, N E O T E N Y, इन सदस्यों में नियोटेनी, नियोटेनी पाई जाती है। नियोटेनी को हिंदी में कहते हैं चीर भ्रूणता। नियोटेनी पाई जाती है।
अर्थात इनके लार्वल स्टेज में, अर्थात इनके लार्वल स्टेज में, अर्थात इनके लार्वल स्टेज में, लार्वल स्टेज में पाए जाने वाले, पाए जाने वाले कॉर्डेट, यानी कि जो लार्वल स्टेज में कॉर्डेट पाए जा रहे हैं, अर्थात इनके लार्वल स्टेज में पाए जाने वाले कॉर्डेट, यानी ऐसे कॉर्डेट जिनमें लार्वा पाया जाता है। जैसे कि अगर आप एम्फीबिया की बात कर रहे हैं, हम लोग class amphibia ही पढ़ रहे हैं, इसमें एक विशेष प्रकार का लार्वा बनता है जिसको हम लोग बोलते हैं टेडपोल लार्वा। ठीक है, तो जो टेडपोल लार्वा होता है बेटा उसकी बात हो रही, तो एक कॉर्डेट का ही क्या है, लार्वा है ना। तो क्या बोला गया, लार्वल स्टेज में पाए जाने वाले कॉर्डेट के कैरेक्टर, के कैरेक्टर यानी कि लार्वल स्टेज में पाए जाने वाले कॉर्डेट्स के कैरेक्टर, यानी कि जो कॉर्डेट के कैरेक्टर यहां पर लार्वल स्टेज में पाए जा रहे हैं वो इनकी एडल्ट स्टेज में, इनकी एडल्ट स्टेज यानी कि जो इसकी वयस्क अवस्था होती है उनमें, इनकी एडल्ट स्टेज में भी बने रहते हैं, इनकी एडल्ट स्टेज में भी बने रहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट लिखिए बच्चों, इनकी स्किन पर, स्किन त्वचा पर, इनकी स्किन पर स्केल्स, that means शल्क, स्केल्स इसको हिंदी में कहते हैं शल्क, एब्सेंट होते हैं, शल्क नहीं पाए जाते हैं। ठीक है, तो इनकी त्वचा पर शल्क नहीं पाए जाते। लेकिन इससे पहले जो हम लोगों ने ऑर्डर देखा, ऑर्डर एपोडा, ऑर्डर हम लोगों ने कौन सा देखा था, एपोडा। यहां पर हम लोगों ने देखा था कि इनकी बॉडी में स्केल्स पाए जाते हैं, इनकी बॉडी में क्या था, स्केल्स प्रेजेंट थे। अगला पॉइंट लिख लो, इन सदस्यों में, इन सदस्यों में या इन सदस्यों के कर दो, इन सदस्यों के मेल में, इन सदस्यों के मेल में copulatory organ that means penis, male में कपुलेटरी ऑर्गन एब्सेंट होता है, नहीं पाया जाता है। कपुलेटरी ऑर्गन यहां पर आपको देखने को नहीं मिलेगा, नहीं पाया जाता है। नई लाइन से एक लाइन छोड़ करके लिखे, लाइन लाइन से एक लाइन छोड़ करके लिखिए।
ऑर्डर यूरोडेला या कॉडेटा, ऑर्डर यूरोडेला या कॉडेटा को, ऑर्डर यूरोडेला या कॉडेटा को फाइव ऑर्डर, पांच ऑर्डर, पांच गण, कॉडेटा को फाइव सब ऑर्डर करिए, five sub order, five sub order में डिवाइड किया गया है, फाइव सब ऑर्डर में डिवाइड किया गया है, जिनमें या जिसमें लास्ट ऑर्डर, जिसमें लास्ट ऑर्डर जो सबसे लास्ट, सबसे आखिरी जो ऑर्डर यहां पर दिया गया है, जिसमें सबसे लास्ट सब ऑर्डर मिएंटिस, जिसमें सबसे लास्ट सब ऑर्डर मिएंटिस, M E A N T E S, Meantes के रूप में रखा गया है, मिएंटिस के रूप में रखा गया है। अच्छा, कुछ बेटा इसके एग्जाम्पल हैं जो आपको याद कर लेना है, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स यहाँ पर हैं। जैसे पहला एग्जाम्पल है Neturus, N E T U R U S, Neturus. Neturus एक ऐसा एम्फीबियन है जिसको हम लोग मड पपी यानी कि कीचड़ का पिल्ला ये कह सकते हैं, मड पपी, मड पपी, या इसी को हम लोग एक और नाम से जानते हैं water dog, W A T E R, water dog. तो नेट्यूरस जो है इसका कॉमन नेम क्या है? मड पपी या वाटर डॉग। ये आपका क्या है? एम्फीबिया है, जो कि कहां रखा गया है? ऑर्डर यूरोडेला या कॉडेटा में रखा गया है। That means इसके अंदर टेल पाई जाती है, ठीक है। सेकंड आप लिख लो Amphistoma, Amphistoma, A M P H Y S T O M A, Amphistoma. Amphistoma में या जो एम्फीस्टोमा है इसको का, इसका कॉमन नेम है टाइगर सैलामेंडर, टाइगर सैलामेंडर। इसका कॉमन नेम क्या है? टाइगर सैलामेंडर, एम्फीस्टोमा का। नेक्स्ट लिख लीजिए एम्फीउमा, उमा, जो एम्फी उमा है इसको हम लोग कॉन्गो ईल कहते हैं। क्या कहते हैं? कॉन्गो ईल। और मैंने बताया था ये जो कॉन्गो ईल है, ये जो कॉन्गो ईल है पूरे एनिमल किंगडम में, यानी कि ऑल एनिमल किंगडम, सारे के सारे जंतुओं से रिलेटेड अगर करें, सारे के सारे जंतुओं की ब्लड से रिलेटेड करें और ब्लड में जो आरबीसी पाई जा रही है उससे रिलेटेड करें, तो एम्फी उमा या कॉन्गो ईल में लार्जेस्ट, इसको याद रख लेना, दिमाग में बिठा लो इसको, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लार्जेस्ट आरबीसी पाई जाती है। लार्जेस्ट आरबीसी यहां पर क्या होती है? प्रेजेंट होती है, पाई जाती है। तो एम्फी उमा या इसको कॉमन नेम क्या है? कॉन्गो ईल, इसके अंदर आपका लार्जेस्ट आरबीसी प्रेजेंट रहता है। ठीक है, चलिए इसके बाद में एक और लिख लीजिए, salamandra, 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 S A L I M E N D R A, salamandra. जो सेलीमेंड्रा है इसके लार्वा के बारे में पूछा जाता है। तो जो सेलीमेंड्रा का लार्वा है उसको हम लोग बोलते हैं एक्सोलोटल लार्वा। इसका जो लार्वा है उसका क्या नाम है? Axolotl larva. Axolotl, A X O L O T A L, axolotl larva. तो सेलीमेंड्रा का लार्वा कौन सा होता है? Axolotl larva. और बेसिकली कॉमन लार्वा कौन सा यहां पर पाया जाता है? कॉमन लार्वा आपका पाया जाता है टेडपोल लार्वा। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा बेटा ऑर्डर यूरोडेला या कॉर्डेटा कंप्लीट होता है। अब हम लोग यहां पर ऑर्डर सेकेंड थर्ड देखते हैं जो हमारा है सेलिएंटिया। ऑर्डर थर्ड हमारा कौन सा है? सेलिएंटा, या इसको हम लोग बोलते हैं एन्यूरा। तो हेडिंग डाल दीजिए सेलिएंटिया या एन्यूरा। तो सेलिएंटिया या एन्यूरा, सेलिएंटिया मीनिंग अगर हम लोग देखें तो लेटिन एक टर्म है, लेटिन शब्द हम कह सकते हैं। तो लेटिन शब्द में सेलियंस, सेलियंस का मतलब यहाँ पर दिया गया है लिपिंग से, और लिपिंग कहने का मतलब होता है कूदना, यानी कि यहाँ पर ऐसे ऑर्गेनिज्म रखे जाएंगे जो कूदेंगे, यानी लोकोमोशन करने के लिए क्या करेंगे? जंप करेंगे, ठीक है, लिपिंग करेंगे। या हम कह सकते हैं कि एन्यूरा क्यों कहा गया है? एन्यूरा इनको इसलिए कहा गया है क्योंकि, क्योंकि यहां पर जितने भी ऑर्गेनिज्म पाए जाएंगे इनमें टेल नहीं पाई जाती है, इनमें टेल नहीं पाई जाती। एन का मतलब होता है नहीं, क्या? यूरा, that means यहां पर टेल एब्सेंट है, ठीक है, टेल नहीं पाई जाती है। तो कुछ पॉइंट्स हैं वो लिख लो इसमें। पहला पॉइंट लिखिए, पहला पॉइंट लिखे हैं, इन मेंबर के एडल्ट में, इन मेंबर के एडल्ट में, इन मेंबर के एडल्ट में टेल एब्सेंट होती है, टेल एब्सेंट होती है, टेल यहां पर नहीं पाई जाती है। इन मेंबर के, इन मेंबर के एडल्ट में टेल एब्सेंट होती है, मतलब एडल्ट में टेल एब्सेंट होती है। लेकिन अगर हम लोग इसके लार्वा की बात करें तो लार्वा में टेल पाई जाती है। जैसे हम इसके टेडपोल लार्वा की बात करेंगे तो टेडपोल लार्वा में क्या पाई जाती है बेटा? टेल पाई जाती है। तो क्या लिखा? एडल्ट में टेल एब्सेंट होती है लेकिन लार्वा में टेल प्रेजेंट होती है, लेकिन लार्वा में टेल प्रेजेंट होती है। सेकेंड पॉइंट लिखें। तो पहला पॉइंट हम लोगों ने देखा कि इन सदस्यों के एडल्ट में टेल एब्सेंट होती है लेकिन लार्वा में, ये कंप्लीट कर लो, लेकिन लार्वा में टेल पाई जाती है, प्रेजेंट होती है, लेकिन लार्वा में टेल पाई जाती है। सेकेंड पॉइंट लिखो फटाफट। इनमें बॉडी पार्ट, इनमें बॉडी पार्ट हेड कॉमा, इनमें बॉडी पार्ट हेड व ट्रंक, इनमें बॉडी पार्ट हेड व ट्रंक, यानी कि इसमें सिर्फ दो ही बॉडी पार्ट आपके पाए जाएंगे, एक तो हेड होगा, दूसरा एज वेल एज क्या होगा, ट्रंक होगा। ठीक है, इसमें धड़ पाया जाएगा, हेड व धड़ के रूप में होता है। इनमें बॉडी पार्ट हेड व धड़ के रूप में, ट्रंक के रूप में होता है। थर्ड पॉइंट लिखें, इन सदस्यों में, इन सदस्यों में टिम्पेनम, ये क्या है? टिम्पेनम ये एक प्रकार की झिल्ली है, मेम्ब्रेन है, ठीक है, जो कि कहां पाई जाती? ईयर में पाई जाती, कर्ण में पाई जाती, इंटरनल ईयर, कान में। तो जो सुनने के लिए जो पर्दा हम कह सकते हैं, कान का पर्दा, उसको हम लोग बोलते हैं टिम्पेनम। तो टिम्पेनम जो मेम्ब्रेन है वो इनमें पाई जाती है, ठीक है, लेकिन एक्सटर्नल ईयर एब्सेंट होता है, एक्सटर्नल ईयर यहां पर नहीं पाया जाता। किसी फ्रॉक के आपने ये पिन्ना नहीं देखा होगा, इसको पिन्ना कहते हैं। तो क्या लिखा? टिम्पेनम, that means कान का पर्दा पाया जाता है, कान का पर्दा पाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट लिख लीजिए, फोर, इन सदस्यों में, इन सदस्यों में एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, इन सदस्यों में एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन बोले तो बाह्य निषेचन, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन मतलब बाह्य निषेचन पाया जाता है, बाह्य निषेचन पाया जाता है। तथा इनमें, तथा इनमें male copulatory organ like penis, तथा इनमें मेल कपुलेटरी ऑर्गन एब्सेंट होता है, अनुपस्थित होता है, नहीं पाया जाता है। मेल कपुलेटरी ऑर्गन अनुपस्थित होता है, मेल कपुलेटरी ऑर्गन अनुपस्थित होता है। अगला पॉइंट लिखो, इनमें मुख्यतः, इनमें मुख्यतः टैडपोल लार्वा, इनमें मुख्यतः टैडपोल लार्वा डेवलप्ड होता है, विकसित होता है। इनमें मुख्यतः कैसा लार्वा डेवलप होता है? टैडपोल लार्वा डेवलप होता है। अब लार्वा इसमें पाया जा रहा है तो जाहिर सी बात है अगर इसके डेवलपमेंट की बात करेंगे तो डेवलपमेंट कैसा होगा इसका? इनडायरेक्ट होगा, अप्रत्यक्ष प्रकार का होगा। टैडपोल लार्वा डेवलप होता है तथा इनमें, तथा इनमें इनडायरेक्ट डेवलपमेंट पाया जाता है या इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है। अगला पॉइंट, अगला पॉइंट लिखें, इनमें वर्टिब्रल कॉलम, रीढ़ की हड्डी, इनमें वर्टिब्रल कॉलम that means रीढ़ की हड्डी स्मॉल होती है, छोटी होती है, स्मॉल होती है, जिनमें वर्टिब्री कशेरुकाएं, जिनमें वर्टिब्री यानी कि जो कशेरुकाएं हैं उनकी बात करी जा रही, बहुत सारी वर्टिब्रीज आपस में मिलकर के वर्टिब्रल कॉलम का फॉर्मेशन करती हैं। तो यहां पर अगर हम लोग वर्टिब्री की बात करें, जिनमें वर्टिब्री, जिनमें वर्टिब्री की संख्या, कशेरुकाओं की संख्या पांच से छह, फाइव टू सिक्स वर्टिब्री की संख्या 5 टू 6 हो सकती है। तो इस पॉइंट को याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यहाँ पर नंबर जो दिया गया है ये काउंट किया जाता है। तो आपके ऑब्जेक्टिव में ये नंबर पूछा जा सकता है कि class amphibia में ऑर्डर एन्यूरा में पाए जाने वाले सदस्यों के अंदर, ऑर्डर एन्यूरा के अंदर, एन्यूरा में पाए जाने वाले सदस्यों के अंदर वर्टिब्री का संख्या कितना होता है या वर्टिब्री का नंबर कितना होता है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो हमने क्या बोला, हमने बोला कि इनमें वर्टिब्रल कॉलम स्मॉल होती है, इनमें वर्टिब्रल कॉलम स्मॉल होती है तथा वर्टिब्री की संख्या, वर्टिब्री का नंबर, कशेरुकाओं का नंबर 5 से 6 होता है, ठीक है। 5 से 6 क्या होता है, नंबर इनका होता है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट लिख लो बेटा। इन सदस्यों में, इन सदस्यों में मेटामॉर्फोसिस, मेटामॉर्फोसिस कहने का मतलब कायांतरण, that means यहां पर क्या होगा, ये मेटामॉर्फोसिस करके, मेटामॉर्फोसिस करके एडल्ट में चेंज हो जाएगा। That means larva के अंदर क्या पाया जा रहा है, मेटामॉर्फोसिस पाया जा रहा है। तो लिखो इन सदस्यों में मेटामॉर्फोसिस की क्रिया पाई जाती है। अरे भैया डेफिनेटली पाई जाएगी, क्यों पाई जाएगी? क्योंकि इसमें क्या पाया जा रहा है, लार्वा पाया जा रहा है। और लार्वा चेंज होकर के जो टेडपोल लार्वा होता है चेंज होकर के किसमें चेंज होता है, फ्रॉग में, मेढक में, है ना। तो मेढक में चेंज होने के लिए, मेढक में फ्रॉग में चेंज होने के लिए इसको क्या करना पड़ेगा, मेटामॉर्फोसिस करना पड़ेगा, राइट। चलो नेक्स्ट पॉइंट लिख लो। इन सदस्यों की आई में, लास्ट है, इन सदस्यों की आई, आंख में आई लीड्स that means पलकें, आई लीड्स that means पलकें, पलकें पाई जाती हैं। आई लीड्स that means पलकें पाई जाती हैं, पाई जाती हैं। तो कुछ यहां पर आपके एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, वो इंपॉर्टेंट हैं। तो पहला यहां पर आपको याद रखना है राना टिग्रीना। पहला एग्जाम्पल कौन सा है, राना टिग्रीना, that means ये एक फ्रॉग है जो इंडिया में अधिकतर आपको देखने को मिलता है। तो राना टिग्रीना, इसको इंडियन बुल फ्रॉग भी कहते हैं। पहला एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल से यहां पर चल रहे हैं, तो पहला एग्जाम्पल यहां पर है राना टिग्रीना। इसको हम लोग Indian, Indian bull, Indian bull frog, इसको हम लोग इंडियन बुल फ्रॉग के नाम से जानते हैं। इसको हम लोग क्या कहते हैं? इंडियन बुल फ्रॉग कहते हैं, ठीक है। यानी कि भारतीय बुल मतलब सांड, है ना, कह सकते हैं। तो इंडियन बुल फ्रॉग पहला। दूसरा यहां पर आप याद रखिएगा हाइला, H Y L A, Hyla. ये एक ऐसा फ्रॉग है जो ट्री के ऊपर पाया जाता है, that means tree frog इसको बोलते हैं। ट्री फ्रॉग एकदम ग्रीन कलर का आपका होगा, डिस्कवरी देखा करो यार, उसमें दिखाते हैं बेहतरीन तरीके से। हाइला उसको बोलते हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? Tree frog. एक है रैकोफोरस, रैकोफोरस, ये जो रैकोफोरस है इसको हम लोग फ्लाइंग फ्रॉग कहते हैं, फ्लाइंग फ्रॉग। अभी फ्लाइंग फ्रॉग कहने का मतलब ये नहीं हुआ कि ये फ्रॉग उड़ते हैं, उड़ने वाले फ्रॉग नहीं है ये। एक्चुअल में होता क्या है कि इतनी तेजी से जंपिंग या जंप करते हैं कि ये काफी दूरी तक जो है ना एक बार में जंप कर सकते हैं। लाइक एक दो फिट की हम ये कह सकते हैं या एक दो मीटर हम कह सकते हैं, ठीक है। एक दो फुट कहो तो ज़्यादा बेहतर, एक दो फुट की लंबाई पर ये क्या कर सकते हैं, जंप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला आपका है पाइपा या पीपा, पाइपा को या पीपा। तो पीपा जो फ्रॉग है इसको हम लोग बोलते हैं सूरीनाम टोड। ये सूरीनाम टोड होता है, सूरीनाम टोड इसका कॉमन नेम है, सूरीनाम टोड, पाइपा। अगला है एलिटस, एलिटस, एलिटस जो है इसको हम लोग मिड वाइफ टोड कहते हैं, मिड वाइफ टोड। टोड कहने का मतलब एम्फीबियन से यहां पर लिया जा रहा है। एलिटस, एलिटस को क्या बोलते हैं? Midwife toad. इसके बाद में आपका है ब्यूफो या बफो, B U F O, bufo. इसको हम लोग बोलते हैं कॉमन टोड, कॉमन टोड। और ये जो आपका बुफो है इसमें विष ग्लैंड्स, that means यहां पर पॉइजनस ग्लैंड्स क्या होती हैं, पाई जाती हैं। तो इस फ्रॉग के अंदर, ये एक ऐसा मात्र फ्रॉग है, और भी फ्रॉग्स हैं लेकिन यहां पर ये कॉमन फ्रॉग है जो बुफो है। बुफो के अंदर पॉइजनस, पॉइजनस ग्लैंड्स प्रेजेंट होती हैं, इस बात को याद रखिएगा। तो बुफो के अंदर पॉइजनस ग्लैंड्स पाई जाती हैं, that means विष के, विष की ग्रंथियां यहां पर पाई जाती हैं, ठीक है, जिसके कारण ये जहरीला मेढक होता है बुफो। नेक्स्ट यहां पर एक और लिख लो, राना गोलियत, राना गोलियथ। ये जो राना गोलियथ है इसको हम लोग लार्जेस्ट फ्रॉग कहते हैं, लार्जेस्ट फ्रॉग। तो क्वेश्चन आ सकता है लार्जेस्ट फ्रॉग कौन सा है, तो आप कहेंगे सर राना गोलियथ। तो Rana goliath are the largest frog in amphibia. Amphibia के क्लास के अंदर जो सबसे लार्जेस्ट फ्रॉग है वो आपका कौन सा है, राना गोलियथ, इसको याद रखिएगा। तो ये बेटा आपके एग्जाम्पल हैं, एग्जाम्पल भी हमारे कवर अप हो गए। हम लोगों ने हर एक ऑर्डर का जनरल फीचर भी देख लिया है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इस तरीके से बेटा ये हमारी class amphibia फिनिश होती है। अब जो इस यूनिट की आखिरी क्लास हमारी है वो है रेप्टिलिया। इसके बाद में जो आपकी एवीज और मैमल्स, एवीज और मेमेलिया जो आपकी क्लास है वो आपकी कहाँ रखी गई है, यूनिट 4 में, उसको हम लोग यूनिट 4 में डिस्कस करेंगे। तो हमारी जो नेक्स्ट क्लास रहेगी वो कौन सी है, रेप्टिलिया, जिसको हम लोग देखेंगे कल।